नमस्ते दोस्तों, Chhaya ka Kitchen में आप लोगों का स्वागत है। आज मैं बनाऊँगी चिकन एकदम अलग तरीके का। तो आप लोग इसी तरह वीडियो में बने रहिए, मैं किस तरह बनाती हूँ। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल भी नहीं भूलिएगा। तो चलिए वीडियो शुरू करती हूँ।
मैं chicken curry बनाने के लिए एक के जी चिकन ली हूँ। अच्छे से चिकन को मैं धो ली हूँ। और मैं मसाला क्या क्या ली हूँ देखिए, लहसुन, अदरक, टमाटर, प्याज, धनिया, जीरा, गोलमरीच आठ दस, तेज़पत्ता, कच्चा मिर्चाई, चिकन मसाला दो चम्मच, गरम मसाला और तीन चीज़ें मैं काट के डालूँगी, प्याज, टमाटर, कच्चा मिर्चाई। तो बाकी मैं पीस लेती हूँ। अब मैं एक बड़े बर्तन में चिकन को ले लेती हूँ। कटी हुई प्याज, कच्चा मिर्चाई, टमाटर डाल देती हूँ। अब सारे पिसे हुए मसाला मैं डाल देती हूँ। नमक स्वाद अनुसार, हल्दी। अब मैं अच्छे से मिक्स कर लेती हूँ। बहुत अच्छे से मिक्स करना है। अच्छे से मिक्स कर ली हूँ। अब पाँच मिनट तक ढक के रख देती हूँ। कढ़ाई गरम हो गया है, तेल डाल देती हूँ। अब जो मसाले के साथ चिकन को मिक्स करके रखी थी वो डाल देती हूँ। अब मैं चिकन को अच्छे से फ्राई कर लेती हूँ। चिकन बहुत अच्छे से फ्राई हो गया। अब मैं गरम मसाला का पेस्ट डाल देती हूँ और चिकन मसाला डाल देती हूँ। अब दो तीन मिनट तक मैं चला लेती हूँ। अब ग्रेवी के लिए पानी दे देती हूँ। अब मैं पाँच मिनट तक उबाल लेती हूँ। मैं चिकन को पाँच मिनट तक उबाल ली हूँ। देखिए कितना सुंदर बना है चिकन। थोड़ा ग्रेवी अभी पतला है, उतारने के बाद थोड़ा गाढ़ा हो जाएगा। एक बार आप लोग भी इस तरह करके बनाइएगा और कमेंट करके बताइएगा कैसा लगा।